दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर विधानसभा चुनाव के बाद में अब सरकार लगातार अपने काम कर रही है। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के नेतृत्व में उनका जो चौदह सदस्यीय मंत्रिमंडल है, यानी कि नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री और बाकी तेरह मंत्री, वो लगातार इस समय एक्टिव मोड में है, सरकार अपना काम कर रही है। चुनाव के अंदर दोस्तों दो चीज हुआ करती हैं, एक सरकार बनती है और एक विपक्ष हुआ करता है। जितना महत्वपूर्ण लोकतंत्र के अंदर सरकार का पार्ट है, सरकार का हिस्सा है, उतना ही महत्वपूर्ण लोकतंत्र के अंदर विपक्ष को माना जाता है। दीगर बात यह है कि आज अगर ये कहें कि लगभग एक डेढ़ दशक से ऐसा हो गया कि विपक्ष अपनी भूमिका निभाता नजर नहीं आता, लेकिन इसके बावजूद कहा जरूर जाएगा कि लोकतंत्र का जितना बड़ा हिस्सेदारी सत्ता पक्ष की होती है, सरकार की होती है, उतनी ही बड़ी हिस्सेदारी, उतना ही बड़ा पार्ट और मैं कह दूं उससे अधिक कहीं किरदार विपक्ष का हुआ करता है। जैसे सरकार का मुखिया चुना जाता है, सरकार का मुख्यमंत्री चुना जाता है, वैसे ही विपक्ष के नेता का भी इंतजार रहा करता है जनता को। हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, मैंडेट मिला भारतीय जनता पार्टी को सरकार में बैठने का, सरकार बनाने का। नब्बे सदस्यीय विधानसभा में 48 विधायक मिले भारतीय जनता पार्टी को। तो भारतीय जनता पार्टी ने जिस दिन उनको मैंडेट मिला 8 अक्टूबर को, उसके 8 दिन के अंदर अपना नेता चुन लिया नायब सिंह सैनी को 16 अक्टूबर को। 17 अक्टूबर को नायब सिंह सैनी ने हरियाणा के मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली। इंतजार था लोगों को कि विपक्ष का नेता भी मिल जाएगा, क्योंकि 16 अक्टूबर को ही हरियाणा के अंदर बैठक हुई थी कांग्रेस की, जिसके अंदर कांग्रेस के सैंतीस विधायक भी थे। चार सदस्यीय जो पर्यवेक्षक दल बनाया था कांग्रेस पार्टी ने, अशोक गहलोत उसके अंदर थे, अजय माकन उसके अंदर थे और बड़े नेता उसके अंदर थे। और बात चली थी कि ये जो पर्यवेक्षक दल है ये तय करेगा हरियाणा विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष यानी कि कांग्रेस विधायक दल का नेता कौन हो। उस बैठक के अंदर एक लाइन का प्रस्ताव पारित हुआ। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने एक प्रस्ताव रखा कि जिसको भी कांग्रेस आला कमान चाहे नेता विधायक दल बना दे, हम उनके साथ हैं। यानी कि जो सैंतीस सदस्यीय विधायक दल है ये इसकी अवहेलना नहीं करेगा, इसकी अवमानना नहीं करेगा, बल्कि जिसको भी कांग्रेस का आला कमान चुन देगा उसको हम अपना नेता मान लेंगे। हालांकि लोकतंत्र के लिए इस बात को भी बेहतर तो नहीं माना जा सकता, होना तो ये चाहिए था कि विधायक दल की बैठक में ही फैसला हो, लेकिन हर पार्टी का अपना नियम, हर पार्टी की अपनी रूलिंग्स है, उन्होंने जो कहा उसके लिहाज से बात होनी थी।
उस दिन से लेकर के और आज, यानी कि जब 30 अक्टूबर हो गया, आज इंतजार है आज तक भी हरियाणा की जनता को, कांग्रेस के विधायकों को, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को कि उनका विधायक दल का नेता, लोकसभा के उपचुनाव भी हैं दो। जब कांग्रेस का आला कमान वहां व्यस्त होगा तो फिर वो हरियाणा का विधायक दल का नेता किसको और कब और कैसे तय करेगा? क्या विधानसभा का जो सेशन होगा वो भी विपक्ष के नेता विहीन हो जाएगा? जो मैंने आपको बताया कि जितनी बड़ी जिम्मेदारी सदन के नेता की होती है, सरकार की होती है, उतनी ही बड़ी जिम्मेदारी और उससे कहीं अधिक, क्योंकि सरकार की जवाबदेही तय करने के लिए विपक्ष की बड़ी भूमिका हुआ करती है। लेकिन कांग्रेस के अंदर जो चल रहा है, मैंने एक वीडियो आपके साथ शेयर किया था पहले भी कि पहले संगठन बनाने में देरी, फिर टिकट देने में देरी, फिर चुनाव प्रचार में देरी, फिर नेता घोषित करने में देरी और अब विधायक दल का नेता बनाने में भी देरी। अगर आप पिछला रिकॉर्ड देखें, खासकर हरियाणा का ही, कि जब भी विधानसभा चुनाव हुए, चुनाव के बाद में जब चुनाव का परिणाम आया तो उसके अंदर 8-10 दिन के अंदर अंदर जहां सदन का नेता मिला यानी कि मुख्यमंत्री का चयन हुआ, वहीं विपक्ष के नेता का भी चयन हो गया। 2005 का चुनाव देखें, 2000 का चुनाव देखें, सन 2000 के अंदर जो चुनाव हुआ था हरियाणा विधानसभा के लिए, उस चुनाव में ओम प्रकाश चौटाला मुख्यमंत्री बने थे। कांग्रेस विपक्ष में थी तो कांग्रेस ने अपना विधायक दल का नेता तुरंत तय कर दिया था। 2005 का चुनाव देखें, 2005 के अंदर ओम प्रकाश चौटाला की इंडियन नेशनल लोकदल सत्ता से दूर हो गई, कांग्रेस सत्ता में आई, भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा के मुख्यमंत्री बने। तो विपक्ष ने अपना जो विपक्ष का नेता यानी कि इंडियन नेशनल लोकदल के 9 विधायक आए थे उस चुनाव में, विपक्ष की भूमिका में था। 27 फरवरी को चुनाव परिणाम आया था और 1 मार्च को हरियाणा के अंदर यानी कि मार्च के पहले सप्ताह में 3 या 4 मार्च को ओम प्रकाश चौटाला को इंडियन नेशनल लोकदल का विधायक दल का नेता चुन लिया गया, वो विपक्ष के नेता हो गए। 2009 में चुनाव फिर हुआ, क्योंकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा साहब ने वो चुनाव थोड़ा जल्दी करवा लिया था, होना 2010 में था, फरवरी 2010 में, लेकिन वो चुनाव हुआ था अक्टूबर, 22 अक्टूबर को मतगणना हुई थी, 22 अक्टूबर 2009 को, और 22 अक्टूबर 2009 को मतगणना के बाद में अक्टूबर के अंतिम सप्ताह में 29 तारीख को ही जहां भूपेंद्र सिंह हुड्डा दोबारा मुख्यमंत्री बन गए, तो फिर ओम प्रकाश चौटाला चुने गए विपक्ष के नेता। 2014 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई और फिर से जो प्रमुख विपक्ष बना वो इंडियन नेशनल लोकदल बना। चौधरी ओम प्रकाश चौटाला उस समय जेल में थे, तो 2014 में विपक्ष का नेता बनने बनाया गया अभय सिंह चौटाला को। 19 अक्टूबर को चुनाव परिणाम आया था और 27 अक्टूबर को अभय सिंह चौटाला नेता बन गए थे, यानी कि 8 दिन में। अगर 2019 की बात करें तो 2019 में भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई 40 सीट के साथ में, जेजेपी के समर्थन से, और इधर कांग्रेस प्रमुख विपक्ष हुई 31 सीटों के साथ में, और उस 31 सीटों वाले विधायक दल का नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा को चुन लिया गया। 24 अक्टूबर को चुनाव परिणाम आया था और 2 अक्टूबर को हुड्डा नेता प्रतिपक्ष हो गए, यानी कि हर बार 8 से 10 दिन। और अब की बार अगर आप देखें तो 8 अक्टूबर को चुनाव परिणाम आया, 30 अक्टूबर हो चुकी है, 22 दिन बीत चुके हैं, लेकिन विपक्ष का नेता तय नहीं। कांग्रेस की सबसे बड़ी दोस्तों महत्वपूर्ण बात है कि इस समय जो कांग्रेस की स्थिति बनी हुई है, आप पूरा चुनाव देखें, आपके चुनाव की एक बात में एक घटना आपको बता दूं कि जब विधानसभा चुनाव का परिणाम आया तो चुनाव परिणाम के बाद में कांग्रेस के एक भी नेता ने हार की नैतिक जिम्मेदारी नहीं ली। सभी नेताओं ने जो जिम्मेदारी लगा दी, जो ड्यूटी लगा दी या जो दोष मढ़ दिया ईवीएम का, उसका जवाब दिया। कल चुनाव आयोग ने 1600 पन्ने का जवाब दिया और कहा कि कांग्रेस के नेताओं से कि आप इस प्रकार की बातें ना किया करें। खैर, ये तो चुनाव आयोग का जवाब था, लेकिन बात अगर कांग्रेस की कर लें तो कांग्रेस के अंदर भी जिस प्रकार की आज की भी स्थिति है, चाहे कुमारी सैलजा हो, कुमारी सैलजा कह चुकी टिकट वितरण और तमाम बातें, चौधरी बीरेंद्र सिंह कह चुके, कैप्टन अजय यादव तो पार्टी छोड़ के फिर वापस आ चुके, यानी कि जो स्थिति बनी हुई है और इस सबके बावजूद भी सबक ना लेना, सोचना नहीं, देखना नहीं और इस प्रकार के फैसले होना, क्या ये कांग्रेस के आंतरिक लोकतंत्र के लिए ठीक रहेगा? क्योंकि जहां ये कांग्रेस की बात है वहीं प्रदेश की बात भी है। अगर प्रदेश को प्रमुख विपक्षी दल के नेता का नाम तक पता नहीं चलेगा तो फिर राजनीति के जो गलियारे हैं उसके अंदर कहीं गुमनामी और कहीं अंधेरा रह जाएगा। यहाँ दोस्तों सबसे प्रमुख बात जो है, कांग्रेस आला कमान को जो नेता संभवतः विपक्ष का चुनने में देरी की बात हो रही होगी। इस चुनाव के अंदर सैंतीस विधायकों में लगभग तीस इकतीस विधायक भूपेंद्र सिंह हुड्डा गुट के समर्थक हैं, लगभग छह सात विधायक समर्थक हैं कुमारी सैलजा गुट के। अगर संख्या बल से देखें तो तय है हुड्डा गुट का या भूपेंद्र सिंह हुड्डा का नेता बनना। लेकिन यहां पर क्योंकि कांग्रेसियों के अंदर कहीं ना कहीं गुटबाजी है और वो चाहते हैं कि उनका व्यक्ति नेता बने, हालांकि नाम कई चल रहे हैं, लेकिन बड़ी बात यह है कि कांग्रेस आला कमान जिम्मेदारी किसको देगा। कांग्रेस आला कमान ये भी देखेगा कि कांग्रेस का जो उनका जो स्थिति जो है वो बिखराव की ज़्यादा ना हो। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या विधानसभा का जो सत्र होगा उससे पहले कांग्रेस को विधायक दल का नेता मिल जाएगा, यानी कि हरियाणा का विपक्ष का नेता? और आपको क्या लगता है कि कांग्रेस का विधायक दल का नेता यानी कि विपक्ष का नेता क्या भूपेंद्र सिंह हुड्डा होंगे या उनके गुट से अशोक अरोड़ा और गीता भुक्कल के नाम चलते हैं वो होंगे, और या फिर कुमारी सैलजा गुट से चंद्रमोहन को ड्यूटी मिलेगी, और या फिर कोई नया नाम लेकर के आएगा कांग्रेस आला कमान? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।